आज हम बात करेंगे apni aukaat kaise badhayein. फ्रेंड्स, ये जो शब्द है ना औकात, ये इतना खतरनाक है जैसे कोई आपके आत्मसम्मान को झंझोर रहा है, मतलब आपके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाने का प्रयास कर रहा है। और हमारे जीवन में कभी ना कभी ऐसा चांस जरूर होता है जब हम इस बात से रूबरू होते हैं कि आपकी औकात क्या है या आपकी वैल्यू क्या है। कई बार हमारे सामने ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो जाती है जिसमें हमें अपनी औकात यानी वैल्यू से रूबरू होना पड़ता है, हमें शीशे में ये झांकना पड़ता है कि वास्तविकता में हम कहाँ स्टैंड करते हैं। एक बात मैं यहाँ आपको कहना चाहता हूँ, एक बिजनेसमैन अपने गुरुजी के पास गया, वो बहुत दुखी था। उसने गुरुजी से कहा कि गुरुजी, मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपनी काबिलियत से कम कमाता हूँ, या आज मैं जिस भी स्तर पर हूँ मुझे यहाँ नहीं इससे कई गुना आगे होना चाहिए, मुझे इसके बारे में बताएं, मेरे भविष्य के बारे में बताएं। तो गुरुजी ने कहा कि मेरी एक बात को ध्यान से समझ लेना, आज आप जिस भी स्तर पर हैं वास्तविकता में आपकी औकात यानी वैल्यू उतनी ही है। हर व्यक्ति केवल उतना ही कमा पाता है जितनी उसकी योग्यता होती है। यदि कुछ अपवाद छोड़ दिए जाएं, मतलब आपका जन्म एक ऐसे परिवार में हुआ है जो पहले से करोड़पति अरबपति है, वो एक अलग बात है, लेकिन हर व्यक्ति उतना ही कमा पाता है जितनी उसकी औकात होती है। बाकी तो सारी मात्र कल्पनाएं हैं। हम कल्पनाओं में ये सोचते हैं कि काश मैं यहाँ होता, या आज मेरी काबिलियत के हिसाब से मैं यहाँ होता, या मैं हमेशा अपनी काबिलियत से कम ही कमा पाता हूँ। ये मात्र कल्पनाएं हैं। अगर आप अपनी वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं तो आपको भी वो सब करना होगा जो हर उस व्यक्ति ने किया है जिसने अपने स्तर को निरंतर बढ़ाने का प्रयास किया है। मतलब दुनिया के सफलतम लोगों ने हमेशा अपनी औकात यानी वैल्यू को बढ़ाने के लिए जो कदम अपनाए हैं वो आपको भी अपनाने होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा ऐसे 11 पॉइंट्स जिनको फॉलो करके आप अपनी वैल्यू को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहली बात, stop thinking and worrying about what people will say. लोग आपके बारे में क्या कहेंगे इसकी चिंता ना करें, केवल काम शुरू करें। क्योंकि आपने सुना होगा,
दुनिया में सबसे बड़ा रोग मेरे बारे में क्या कहेंगे लोग।
आप जो भी करना चाहते हैं, अपने जीवन में जो उपलब्धि हासिल करना चाहते हैं, उससे संबंधित काम को शुरू करें, पहला स्टेप लें। जब आप पहला स्टेप लेंगे तो बहुत सारी कठिनाइयाँ आएंगी, परेशानियाँ आएंगी, लेकिन जो लोग परेशानियों से हारते नहीं हैं, जूझते हैं, वही जीवन में बड़ा मुकाम हासिल करते हैं और अपनी वैल्यू को बढ़ाते हैं। इसीलिए निरंतर प्रयास करें, जब तक प्रयास करें जब तक आपको सफलता ना मिल जाए। यही सबसे महत्वपूर्ण कदम दुनिया का हर सफल व्यक्ति अपने जीवन में अपनाता है। और जब आप अपने जीवन में कामयाब हो जाएंगे तो वही लोग जो आपके बारे में कुछ ना कुछ कहते हैं, कुछ बुराइयां करते हैं, वही कहेंगे कि हमें पूरा विश्वास था कि ये व्यक्ति ऐसी कामयाबी एक ना एक दिन ज़रूर हासिल करेगा। And the second most important thing Invest in yourself, अपने ऊपर निवेश करें। और ये निवेश का मतलब अच्छे कपड़े, अच्छी ज्वेलरी, अच्छी गाड़ी ये नहीं है, अच्छे गैजेट्स ये नहीं है। निवेश का मतलब है अपनी योग्यता में इजाफा करने के लिए आप अच्छे अच्छे वर्कशॉप्स अटेंड करें, सेमिनार्स अटेंड करें, नई चीज़ों को सीखें, अच्छी मोटिवेशनल बुक्स पढ़ें, बिजनेस बुक्स पढ़ें, अनुभवी लोगों से उनके अनुभव को ज्ञान के माध्यम से प्राप्त करें। और जब आप ऐसा करेंगे तो आपके अंदर वो योग्यता आएगी जो सफल लोगों की योग्यता है। और जब आप अपनी योग्यता में इजाफा करेंगे तो बहुत आसानी से आप अपनी वैल्यू बढ़ा सकेंगे, आप अपनी औकात बढ़ा सकेंगे। And third important thing, find your trigger. वो आपने सलमान खान की एक मूवी देखी होगी जिसका नाम था किक। वो हमेशा एक डायलॉग मारता है, ठीक उस तरह से आपको अपना ट्रिगर पॉइंट देखना है कि कौन सी ऐसी बात है जो मुझे ट्रिगर करती है कि मुझे ये काम करना है।
इसमें किक है।
जैसे आपका एक फ्रेंड जो अच्छी फिजिक बनाया हुआ है, अच्छा बॉडी बिल्डर है, उसे देखकर आपके मन में भी एक सपना जाग जाता है कि मुझे भी एक्सरसाइज करनी है, जिम जाना है, अपने आप को फिट बनाना है। तो अपने उस ट्रिगर को ज़रूर फॉलो करें। उस ट्रिगर के हिसाब से ही आप भी अपनी एक्टिविटी को डिसाइड करें। आप किसी अच्छे सफल बिजनेसमैन को देखते हैं तो आपके मन में एक इच्छा जागृत होती है, आपको एक ट्रिगर पॉइंट मिलता है जो कहता है कि मुझे भी अपना बिजनेस डेवलप करना है, मुझे भी सेल्स करनी है, मुझे भी मार्केटिंग करनी है। आप किसी स्पीकर को देखते हैं तो आपको भी ट्रिगर आता है कि मुझे पब्लिक स्पीकिंग स्किल सीखनी है। मतलब सबसे पहले ये महसूस करें कि कौन सी ऐसी बात है जो आपको ट्रिगर करती है। कहते हैं ना सलमान के लैंग्वेज में कि मुझे किक मिलती है, तो जिस बात से आपको किक मिलती है उस तरह की बात को अपने माइंड में फीड करें और उस किक के माध्यम से, उस ट्रिगर के माध्यम से हर सफलता को हासिल करने के लिए योग्यता ग्रैब करें और अपनी सफलता हासिल ज़रूर करें। And the fourth important thing, accept the challenges of growth. आपको आपकी लाइफ में ना आगे बढ़ने के लिए कई बार लोग चैलेंज करेंगे या कई बार बहुत सारी चीज़ें आपको चैलेंजिंग लगेगी, उन चैलेंजिंग चीज़ों को एक्सेप्ट करें और उसको हासिल करने का प्रयास करें। उससे संबंधित जो भी एजुकेशन आपको लेनी है, जो ट्रेनिंग आपको लेनी है, जो लर्निंग आपको करनी है, जो एक्सपीरियंस आपको ग्रैब करना है या अनुभवी व्यक्ति से जो ज्ञान लेना है, उसको ज़रूर लें और चैलेंजेस को एक्सेप्ट करें। कोई भी ऐसा चैलेंज एक्सेप्ट ना करें जो आपकी ग्रोथ से संबंधित ना हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। And the fifth most important thing, learn to say no. लोगों को किसी भी बात या किसी भी काम के लिए मना करने की कला को ज़रूर सीखें। देखिए, कई बार हमें लगता है कि यदि मैंने किसी को किसी काम के लिए मना किया तो कहीं ऐसा ना हो मेरा वो दोस्त या मेरा वो सर्कल का व्यक्ति बुरा ना मान जाए। आप मना करने की ऐसी योग्यता हासिल करें, ऐसी काबिलियत हासिल करें कि आप सामने वाले व्यक्ति को मना भी कर दें और उसको बुरा भी ना लगे। जैसे मान लीजिए आपके कुछ फ्रेंड्स पिकनिक ट्रिप पर जाना चाहते हैं और आपको ऐसा लगता है कि वो वेस्टेज ऑफ टाइम हो जाएगा, तो उनसे कहो अच्छा आप कहाँ पिकनिक ट्रिप पर जा रहे हैं? वो कहेंगे कि ठीक है हम मनाली जा रहे हैं, वहाँ इतने दिन के लिए स्टे करेंगे, खूब आराम से घूमेंगे फिरेंगे। तो आप कुछ ऐसा कहें कि अच्छा मेरा तो बड़ा मन है आपके साथ मनाली जाने का, पर चांस की बात है कि मैं एक ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड कर रहा हूँ, मेरी एक ट्रेनिंग होने वाली है जिसकी वजह से मैं ये मिस कर जाऊँगा और आपके साथ नहीं जा पाऊँगा। जब आप किसी भी व्यक्ति के दिए हुए ऑप्शन को सही तरीके से मना करते हैं ना, तो आपका रिलेशन भी नहीं टूटता और आप आसानी से उसको मना भी कर सकते हैं। इसीलिए सामने वाले व्यक्ति को यदि किसी बात के लिए मना करना है तो मना करना की कला को डेवलप करें। And the sixth most important thing, don't be available for everyone at any time. बहुत सारे लोग अपने दोस्तों के साथ भी ना हमेशा ये कहते हैं कि यार मैं तो हमेशा अवेलेबल हूँ, तो समझ लीजिए आपने अपनी वैल्यू को कम कर लिया। इसीलिए वैल्यू योर टाइम, अपने समय की कीमत को समझो। जब आप अपने समय की कीमत समझेंगे तो आपके लोग भी आपके समय की कदर करेंगे और आपको ये फील होगा कि आपकी औकात उनके सामने बढ़ गई है। And the seventh and most important thing, don't discuss your weakness और your financial problems with anyone. आप किसी भी व्यक्ति के साथ में अपनी कमजोरियों को डिस्कस ना करें और अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को डिस्कस ना करें, क्योंकि सामने वाला व्यक्ति आपकी कमजोरियों को जानने के बाद आपको वैल्यू कम देता है। और जब आप अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को किसी के साथ शेयर करते हैं तो हो सकता है वो व्यक्ति आपको फाइनेंशियली सपोर्ट ना करे, लेकिन वो आपसे एक दूरी बना ले। इसीलिए अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को किसी के साथ डिस्कस ना करें। यदि डिस्कस करना है तो उन लोगों के साथ करें जो आपको फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि लोग आपकी वैल्यू करें। Eighth most important thing, don't waste your time with stupid people. उनके साथ आर्ग्यूमेंट ना करें, किसी बात को लेकर बहस ना करें, बेकार की गॉसिपिंग ना करें और अपने टाइम को वेस्ट ना करें। सब्जेक्ट स्पेसिफाइड टॉपिक्स पर ही बात करें और लाइक माइंडेड पीपल्स के साथ बात करें। मतलब वो व्यक्ति उस तरह के विषय में रुचि रखता हो, जानकारी रखता हो, अनुभव रखता हो, ऐसे व्यक्तियों से बात करें तो आप अपनी वैल्यू को बहुत आसानी से बढ़ा पाएंगे। And the ninth, that is surround yourself with positive people. सकारात्मक दृष्टिकोण के लोग हमेशा समस्याओं का रोना नहीं रोते, वो समस्याओं के समाधान पर बात करते हैं। आपके चारों तरफ ना पॉजिटिव एटीट्यूड के लोग होने चाहिए जो आपकी बात को सुने, समझें और पॉजिटिवली आपको अपने थॉट्स या अपने आइडियाज़ को शेयर करें। और वो पीपल लाइक माइंडेड भी होने चाहिए, मतलब एक ही तरह की चीज़ों को पसंद करने वाले लोग जब आपस में मिलते हैं और वो पॉजिटिव होते हैं तो नई चीज़ें उत्पन्न होती हैं, नए आइडियाज़ बनते हैं और उन आइडियाज़ पर जब आप काम करते हैं तो आप अपनी फाइनेंशियल फ्रीडम को भी अचीव कर लेते हैं। इसीलिए यदि आप अपनी वैल्यू को बढ़ाना चाहते हैं तो like minded people and positive attitude के लोगों के साथ रहें। And the tenth, that is change your circle to change your value. अपने सर्कल को चेंज करें। जिस तरह के परिवेश में आप रहते हैं उसी तरह की मानसिकता आपकी बनती है, और जब आप अपने सर्कल को चेंज करते हैं, एक अच्छे सर्कल में जाते हैं, तो आपकी मानसिकता भी बदलती है। चलो मैं इसको एक उदाहरण के रूप में बताता हूँ। एक रोटी की कीमत क्या हो सकती है, ये डिपेंड करता है कि वो रोटी किस जगह सर्व की जा रही है। अगर वही रोटी भंडारे में मिल रही है तो हो सकता है वो आपको मुफ्त में मिल रही हो। वही रोटी जब एक छोटे से ढाबे पर मिलती है तो उसकी कीमत दो रुपये या पाँच रुपये हो सकती है। वही रोटी जब एक थोड़े से बड़े ढाबे पर मिलती है तो पाँच रुपये से दस रुपये तक हो सकती है। वही रोटी जब रेस्टोरेंट में मिलती है तो दस रुपये से पचास रुपये उसकी कीमत हो सकती है। लेकिन वही रोटी जब फाइव स्टार होटल में मिलती है तो उसकी कीमत सौ रुपये से पाँच सौ रुपये तक हो सकती है। मतलब रोटी वही है, उसकी जो क्वालिटी है वही वही है, लेकिन वो किस सर्कल में है, किस जगह पर है, कहाँ उसको सर्व किया जा रहा है, उसके हिसाब से उसकी वैल्यू काउंट होती है। इसीलिए अपनी वैल्यू को यदि आप बढ़ाना चाहते हैं तो अपने सर्कल को ऐसा डेवलप करें जहाँ पर आपकी वैल्यू निरंतर बढ़ती रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हर व्यक्ति के जीवन में कि आपके सर्कल के लोग कैसे हैं। इसीलिए change your circle. And the last but not least, explore new things. नई नई चीज़ों को ढूंढें, उन पर अध्ययन करें, उनके बारे में जानें, उनकी खोज करें। जब आप नई नई चीज़ों को सीखेंगे, समझेंगे, अपनी योग्यता में इजाफा करेंगे तो बहुत सारा नया ज्ञान आप अर्जित करेंगे। और वो लाइक माइंडेड पीपल जो नई चीज़ों को देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, वो आपके सर्कल में आएंगे तो आप आसानी से अपनी वैल्यू को बढ़ा पाएंगे। कहते हैं कि वैल्यू एडिशन आपने क्या किया है। यदि आप किसी चीज़ में वैल्यू एडिशन करते हैं तो उस चीज़ की कीमत के साथ साथ उसकी काबिलियत भी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उसकी कीमत भी बढ़ जाती है। आइए इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। लोहे की कीमत साठ से सत्तर रुपये किलो है, लेकिन जब आप उस लोहे से किसी तरह का कोई टूल, कोई इक्विपमेंट बनाते हैं तो उसकी कीमत हज़ारों रुपए में हो जाती है। इसीलिए एक्सप्लोर न्यू थिंग, नई नई चीज़ें ईजाद करें, ढूंढें, उनका अध्ययन करें और जीवन में अपनी वैल्यू को ठीक वैसे बढ़ाएं जैसे सौ रुपये किलो, सत्तर रुपये किलो का लोहा हज़ारों रुपए की कीमत में बदल जाता है। मैं आशा करता हूं कि आप इन ग्यारह पॉइंट्स को अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करेंगे और जब आप इन पॉइंट्स को अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी वैल्यू में इजाफा हो रहा है। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं।
और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।